Good morning dear student, myself Ravi Bhushan Mishra. और इसके पहले हमने कुछ वृत्त के समीकरण के बारे में डिस्कस किया। अब इसके कुछ क्वेश्चन हैं, उनको मैं बता दे रहा हूँ। एक क्वेश्चन है कि उस वृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसका केंद्र टू थ्री तथा त्रिज्या फाइव है। केंद्र टू थ्री और त्रिज्या फाइव है। ये कंफर्म है कि जब केंद्र टू थ्री दिया तो ये हमारा एच और के टू थ्री हो गया और ये रेडियस जो है, त्रिज्या जो कह रहा है ए इक्वल टू फाइव है। हम जानते हैं कि एक वृत्त का समीकरण होता है x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square equal to a square. अब हम क्या करेंगे कि जो केंद्र है एच और के, एच और के की वैल्यू हम पुट कर देंगे इस इक्वेशन में, तो मिलेगा x माइनस टू का whole square y minus three का होल स्क्वायर और ए की जगह पे फाइव का होल स्क्वायर। जब हम x माइनस जब हम x माइनस टू का होल स्क्वायर करेंगे तो पाएंगे, देखेंगे कि हमें मिलेगा x माइनस टू का whole square x square minus four x plus four और y माइनस थ्री का whole square y square minus six y plus nine और फाइव का होल स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। जब इसको हम सॉल्व करेंगे नाइन में से ट्वेंटी फाइव सब्ट्रैक्ट होगा तो ट्वेल्व होगा और यही हमारा अभिष्ट का अभिष्ट समीकरण हो जाएगा। कहने का मतलब कि जब भी हमारा किसी वृत्त का समीकरण निकालना हो, केंद्र टू थ्री दिया हो और त्रिज्या कुछ दी हुई हो समथिंग, तो हम करते ये हैं कि एक इक्वेशन निकाल लिखते हैं x माइनस एच का whole square y plus y minus k का whole square equal to a square और पूरे की वैल्यू पुट करके ये हमारा वृत्त का अभिष्ट समीकरण हो जाता है। ऐसे ही दूसरा क्वेश्चन देख लें। दूसरा क्वेश्चन कर रहा है कि उस वृत्त का समीकरण ज्ञात करें जिसका केंद्र टू और माइनस वन है तथा जो बिंदु थ्री सिक्स से होकर जाता है। तो स्वाभाविक सी बात है कि केंद्र हमको पता चल गया, मतलब h इक्वल टू टू और k equal to minus one. अब ये है कि थ्री और सिक्स से होकर जाता है तो हम डिस्टेंस निकालेंगे। इसमें डिस्टेंस निकालने के लिए a और a निकालने के लिए करेंगे ये कि p को x one y one distance का जो फार्मूला होता है x one minus x two का whole square plus y one y two minus y one का होल स्क्वायर, ये फार्मूला रख के इसमें एक को एक्स वन वाई वन मान लेंगे और दूसरे को एक्स टू वाई टू मान के और इसमें पुट कर देंगे तो ये हमारा ए निकल जाएगा।
जब ए निकल जाएगा तो हमारे पास एच मिल गया, के मिल गया और ए मिल गया, तो पुट कर देंगे। और जब पुट कर देंगे इस इक्वेशन में तो हमारा जो अभीष्ट समीकरण होगा वो हमको मिल जाएगा x square plus y square minus four x plus two y minus forty five equal to zero. यह हमारा एक अभीष्ट समीकरण मिल जाएगा। कहने का मतलब दूसरा इक्वेशन कह रहा है कि उस वृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसका केंद्र टू और माइनस वन है तथा जो बिंदु थ्री और सिक्स से होकर जाता है। टू और माइनस वन मतलब कि इसका केंद्र टू और माइनस वन दिया है और थ्री और सिक्स से होकर जा रहा है, तो त्रिज्या a equal to C P हम निकाल लेंगे, एक को एक्स वन वाई वन मान के, एक को एक्स टू वाई टू, और जब ए निकाल लेंगे एच के हमें पता ही है, और इस इक्वेशन में रख देंगे जो इक्वेशन हम जानते हैं एक्स माइनस एच का whole square y minus k का whole square equal to a, और ये हमारा इक्वेशन मिल जाएगा। थोड़ा सा हट के तीसरा क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन ये है कि x square plus y square plus four x minus four y minus one equal to zero का केंद्र तथा त्रिज्या ज्ञात करें। इसका सेम क्वेश्चन, ये थोड़ा दूसरा क्वेश्चन है, दूसरे टाइप का है, तो इसको सॉल्व करने के लिए करेंगे ये कि इक्वेशन को हम कंपेयर करा लेंगे, इसके वृत्त के मानक समीकरण से कंपेयर कराएंगे, जो x square, x square plus y square, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero से तुलना करा लेंगे। ये कंफर्म है कि जब हम तुलना कराएंगे तो तुलना कराने के बाद हमारा g equal to two g, two g equal to ये two, two g equal to हमारा मिल जाएगा। अगर हम टू जी एक्स कराते हैं इससे तुलना तो ये फोर एक्स है, तो two g equal to four, तो जी इक्वल टू टू। ऐसे टू एफ वाई का तुलना फोर वाई से कराते हैं तो ये two f equal to minus four, तो एफ इक्वल टू टू, और सी इक्वल टू एक कांस्टेंट टर्म मतलब माइनस वन। ये जी, जब हमारा जी मिल गया, एफ मिल गया, तो ये एफ और जी की वैल्यू हम पुट कर देंगे, ये केंद्र हो गया। और इसका त्रिज्या निकालने के लिए हमें फार्मूला पता है। फार्मूला होता ये है कि g square plus f square minus c और जी एफ सी की वैल्यू रख देंगे तो इसकी त्रिज्या निकल जाएगी। कहने का मतलब ये है, तीसरा इक्वेशन हमारा कह रहा है कि x square plus y square plus four x minus four y minus one equal to zero, केंद्र तथा त्रिज्या ज्ञात करना है, तो इसके मानक समीकरण से हम कंपेयर कर लेंगे, तुलना कर लेंगे। कंपेयर करने के बाद, तुलना करने के बाद जी और एफ निकाल लेंगे। जी एफ हमारा केंद्र हो जाएगा और त्रिज्या निकालने के लिए हम फार्मूला जानते हैं कि ब्रैकेट में g square plus f square minus c और इनकी वैल्यू निकाल लेंगे तो ये हमारा त्रिज्या निकल जाएगा और इनका केंद्र निकल जाएगा।
उसके बाद एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि बिंदु two minus two minus seven से होकर जाने वाले वृत्त का समीकरण ज्ञात करें जिसका केंद्र x square plus y square minus eight x plus six y minus five equal to zero के संकेंद्री है, कंसेंट्रिक है। तो फिर से वही काम हम करेंगे, इसमें जी और एफ निकाल लेंगे। जी निकालने के लिए वृत्त का दिया गया वृत्त हमारा होगा x square plus y square minus eight x plus six y minus five. तो इससे जी और एफ निकल गया तो केंद्र निकल जाएगा फोर और माइनस थ्री और माइनस टू और माइनस सेवन से होकर गुजरता है तो इनके बीच का डिस्टेंस निकाल लेंगे। बीच का डिस्टेंस अभी हमने ऊपर निकाला था एक क्वेश्चन में, ये बीच की दूरी निकाल लेंगे। जो बीच की दूरी होगी वही हमारी ए हो जाएगी। और वो फिर अब इतना होने के बाद अब हम फिर आगे करेंगे ये कि एच और के हमको पता ही है, एच और के हमारा ये वृत्त का केंद्र है, एच और के पता ही है, तो x minus four plus y plus three का whole square equal to fifty two का होल स्क्वायर। ये एच और के हमें पता है जो कि हम पुट कर देंगे। उसके बाद जब पुट करने के बाद एक हमको ये इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो x square plus y square minus eight x plus six y minus twenty seven equal to zero, यही हमारा अवशिष्ट समीकरण हो जाएगा। और ये हम तीन चार क्वेश्चन हमने सॉल्व किया, अगले वीडियो में इसके आगे भी सॉल्व करेंगे। Thank you.